नमस्कार किसान भाइयों, मैं SuryaDeol फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो गन्ने के अंदर जो टॉप बोरर लग रहा है इस समय पर, जो गन्ने के अंदर सुंडी का अटैक इस समय पर चल रहा है, या फिर जैसे इस समय पर बरसात हो रही है और बरसात के बाद में जो थ्रिप्स का अटैक हमारे गन्ने की फसल देख, के ऊपर देखने को मिल रहा है। आप देख रहे होंगे हमारा जो गन्ना है उसकी जो पत्तियां हैं वो पीली पड़नी शुरू हो गई हैं। जैसे ही बरसात हुई है ये थ्रिप्स का अटैक उसके अंदर आ गया है। तो टॉप बोरर को हम किस तरीके से रोक सकते हैं, सुंडी को हम किस तरीके से मार सकते हैं, थ्रिप्स पर हम किस तरीके से जो कंट्रोल है वो कर सकते हैं। आज यहां पर मैं आपको एक ऐसा टेक्निकल बताने वाला हूं, आज एक ऐसी दवाई के बारे में बताया जाएगा जो 100% मात्र एक मिनट के अंदर, सिर्फ एक मिनट के अंदर जो ये टॉप बोरर का अटैक था, जो ये सुंडी का अटैक है, जो थ्रिप्स है, इनका जो नियंत्रण है ये करना शुरू कर देगा। सिर्फ एक मिनट के अंदर की बात मैं कर रहा हूं। और 10 मिनट के बाद किसान भाइयों ये जो सुंडियां हैं, ये जो थ्रिप्स हैं, ये मरनी शुरू हो जाएंगी। लेकिन इन पर जो कंट्रोल है वो सिर्फ स्प्रे करने के एक मिनट बाद ही चालू हो जाएगा। यानी कि जो ये थ्रिप्स, जो ये सुंडी आपके गन्ने को खाना शुरू कर रही थी, ये एक मिनट में ही खाना बंद कर देगी। तो ऐसा कौन सा टेक्निकल है, इस टेक्निकल की ए टू जेड संपूर्ण जानकारी यहां पर मैं आपको दूंगा। क्या इस वाले स्प्रे के साथ हम किसी फंगिसाइड को मिला सकते हैं या फिर नहीं मिला सकते, या जो हमारा एनपीके उन्नीस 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 है, जीरो बावन चौंतीस है या जीरो जीरो पचास है, क्या हम इसे इसके साथ मिला सकते हैं या फिर नहीं मिला सकते, या फिर कोई पीजीआर टॉनिक हो या फिर प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर हो, किसी अन्य स्प्रे को हम इस वाले कीटनाशक के साथ मिला सकते हैं या फिर नहीं मिला सकते। एक संपूर्ण जानकारी यहां पर दी जाएगी। इसकी कीमत आपको मार्केट में क्या देखने को मिलेगी वो भी मैं आपको बताऊंगा। डोज आपको कितनी रखनी है, कितने बार आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, किस तरीके से हमारी फसल को इन रोगों से, इन बीमारियों से बचाएगा, तो सब जानकारी देने वाला हूं। वीडियो पूरी जरूर देखें, पूरी वीडियो देखेंगे तो अच्छी जानकारी मिलेगी। आधी अधूरी वीडियो देखने से आपको गलत जानकारी मिलेगी, उससे आपको नुकसान भी हो सकता है। तो छह से लेकर सात मिनट की मुश्किल से ये वीडियो होगी, लेकिन जानकारी बहुत ही जबरदस्त यहां पर मैं आपको देने वाला हूं। जैसा कि किसान भाई Virtako का इस्तेमाल कर रहे हैं, कोराजन का इस्तेमाल कर रहे हैं, Fertera का इस्तेमाल कर रहे हैं, बरूच का इस्तेमाल कर रहे हैं, और कल मैंने भी एक वीडियो बनाई थी जो हमारा सिंजेंटा का एम्प्लिको था उसके ऊपर। तो सिंजेंटा का एम्प्लिको के अंदर आपको दो टेक्निकल देखने को मिल रहे थे, एक लैमड़ा देखने को मिल रहा था, दूसरा क्लोरेंट्रानिलिप्रोल देखने को मिल रहा था। वो भी बहुत ही तगड़ा वाला एक फार्मूला है, बहुत तगड़ा वाला एक स्प्रे है। यदि हम उसका स्प्रे भी करते हैं तो जो ये सुंडियां थी, जो ये थ्रिप थी, इन पर काफी ज्यादा जो कंट्रोल है वो ये कर लेते हैं। Virtako भी अच्छा काम करती है, ऐसा नहीं कि Virtako बेकार हो गई है या Fertera बेकार हो गई है, लेकिन किसान भाई इनकी जो पोटेंसी है वो अब जो है कम काम कर रही है। वजह क्या है कि किसान भाई ऐसा मान लीजिए आप रोजाना दो रोटियां खा रहे हैं, तो आपकी जो आदत है वो दो रोटियों की बन चुकी है। अगर आपको अब तीन रोटी दी जाएंगी तो आपकी जो खुराक है वो थोड़ी सी बढ़ जाएगी। तो जो ये दवाइयां अब तक कार्य कर रही थी वो दवाइयां किसान भाइयों इन कीटों पर अब नियंत्रण नहीं कर पा रही हैं, क्योंकि जो इन कीटों की झेलने की शक्ति थी वो अब बढ़ चुकी है। पहले जो इन सुंडियों का अटैक होता था वो एक से दो बार होता था, लेकिन अब ये चार से पांच बार तक भी इनका अटैक बार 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 हमारे गन्ने के अंदर हो रही है, क्योंकि इनकी जो रेसिडेंसी पावर थी वो किसान भाइयों बढ़ चुकी है, यानी कि इनकी जो दवाई झेलने की ताकत थी वो ताकत बढ़ चुकी है। तो अब आपको हैवी कीटनाशक यहाँ पर लगाना पड़ेगा। हैवी कीटनाशक लगेगा तभी किसान भाइयों ये कंट्रोल करेगी। अब किसान भाइयों जो आज मैं आपको टेक्निकल बताने वाला हूं वो आता है एफएमसी कंपनी का Corprima. अब Corprima के अंदर आपको क्या देखने को मिल रहा है? Corprima के अंदर किसान भाइयों आपको क्लोरेंट्रानिलीप्रोल ये 35% में देखने को मिल रहा है, जो डब्ल्यूडीजी फॉर्म में देखने को मिल रहा है। जबकि जो हम कोराजन इस्तेमाल करते हैं उसके अंदर 18.8% में आपको जो है क्लोरेंट्रानिलीप्रोल देखने को मिलता है, जो एससी फॉर्मुलेशन के साथ आता है, यानी कि सस्पेंशन कंसंट्रेट जो हमारा सफेद रंग का गाढ़े रंग का एक दूध जैसा आपको देखने को मिलता है। लेकिन ये डब्ल्यूडीजी फॉर्म में है, वो एससी फॉर्म में है, दोनों का जो फॉर्म है वो किसान भाइयों अलग हो गया है। और जस्ट इनकी जो मात्रा है वो भी किसान भाइयों डबल कर दी गई है। वहां पर साढ़े अट्ठारह परसेंट के आसपास आपको देखने को मिलता, मिल रहा था और यहां पर 35 से लेके 36% के आसपास देखने को मिल रहा है, यानी कि वही उसी चीज को आप यहां पर डबल करके आपको दे दिया गया है। जो वहां पर मात्रा थी डेढ़ सौ एम एल की, वो यहां पर मात्रा भी कम हो गई है। लेकिन किसान भाई जब हम Corprima का इस्तेमाल या इसका उपयोग अपनी फसल के ऊपर करते हैं, अपने गन्ने के ऊपर करते हैं, तो जितना भी टॉप बोरर की सुंडी हो, थ्रिप्स हो, उन पर यह अच्छी तरीके से कंट्रोल कर लेता है। इसका कार्य करने का तरीका क्या है? इसके अंदर किसान भाइयों आपको ट्रांसलेमिनार एक्शन देखने को मिलता है। अब ट्रांसलेमिनार एक्शन होता है, आपने पत्ते के इस तरफ स्प्रे किया तो पत्ते के दूसरी तरफ भी अगर थ्रिप्स छिपी हुई है या सुंडी छिपी हुई है तो वहां पर भी जाकर ये कंट्रोल कर लेगी। दूसरा किसान भाइयों ब्रॉड स्पेक्ट्रम है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम का मतलब होता है एक साथ कई सारे रोगों पर कंट्रोल कर लेना, जैसे थ्रिप्स पे भी कंट्रोल करेगी, सुंडी पर भी कंट्रोल करेगी, और भी बहुत सारे रोगों पर ये कंट्रोल कर लेता है। जितना भी रोग आपके गन्ने की फसल के अंदर आएगा उन सभी रोगों पर इसके बेहतर परिणाम आपको देखने को मिल जाएंगे। जो सुंडी हमारी गन्ने की गोप के अंदर बड़े आसानी के साथ अंदर छुप करके बैठ गई थी, और जब आप इसका स्प्रे करेंगे तो स्प्रे करते ही अगर उसने उन पत्तों को खा लिया तो, तो वो एक मिनट के अंदर ही किसान भाइयों मर जाएगी। और यदि उसने नहीं खाया है और उसकी बॉडी पर जो दवाई है हल्का सा अटैक भी कर देती है, हल्का सा उसकी बॉडी को छू भी लेती है, तब भी किसान भाई मात्र दस मिनट के अंदर उसकी जो मृत्यु है वो हो जाएगी। स्प्रे करने के एक मिनट के बाद ही थ्रिप्स हो या सुंडी हो, वो हमारे पत्ते को, हमारे गन्ने को खाना बंद कर देती है और दस मिनट के बाद इनकी मृत्यु धीरे धीरे होनी शुरू हो जाती है। मात्र एक से लेकर दो दिन के अंदर आपको नंबर एक के सौ परसेंट रेट किसान भाइयों यहां पर देखने को मिल जाएंगे। तो बेहतर वाला एक कीटनाशक ही आपके लिए होने वाला है। लेकिन यहां पर एक बात का ध्यान दें, अगर आप गन्ने के अंदर Virtako डाल चुके हैं, कोराजन डाल चुके हैं, तो इसे अभी डालने की जरूरत नहीं है, अभी थोड़ा सा समय दीजिए, क्योंकि ऐसा वो भी काम करेंगे। लेकिन 100% अगर वो काम नहीं भी करते हैं, लेकिन काम वो करेंगे, 60% 70% तक काम कर लेंगे। अगर आप लगातार लगातार बार बार स्प्रे और जो हमारे खाद है वो खेत के अंदर डालेंगे तो उससे भी हमारी जो मिट्टी है वो बंजर हो जाएगी और हमारा खर्चा बढ़ जाएगा। तो स्प्रे से स्प्रे में कम से कम 20 से लेकर 25 दिन का समय दीजिए, खाद से खाद में भी 20 से 25 दिन का समय आपको देना होगा, तब बेहतर परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। बात कर रहे थे Corprima के बारे में, इसकी कितनी डोज हमें लेनी है, तो इसकी सही डोज तो है किसान भाइयों 34 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से। तो 34 ग्राम की इसकी मात्रा ले लीजिए, लगभग 150 से लेके 170 लीटर पानी के अंदर इस 34 ग्राम की मात्रा को डालिए और इसका स्प्रे अपने गन्ने की फसल पर कर दीजिए। अब कुछ किसान भाई कहेंगे क्या इसकी ड्रिंचिंग करनी है, तो ड्रिंचिंग नहीं करनी है, पत्तों से लेकर जड़ तक गन्ने को अच्छी तरीके से भिगोना है, क्योंकि ड्रिंचिंग अभी तक मैंने बिल्कुल भी इसकी करवाई नहीं है। पिछले साल एक खेत के अंदर इसका स्प्रे करवाया गया था 2022 में, अच्छे रिजल्ट इसके देखने को मिले थे। उस खेत के अंदर काफी लंबे समय तक टॉप बोरर की सुंडी का कोई भी अटैक नहीं हुआ था। अब जो ये हम आपको बता रहे हैं तो 34 ग्राम की मात्रा ही आपको लेनी है। अगर अटैक हिसाब से कुछ ज्यादा लग रहा है तो आप इसकी मात्रा 40 ग्राम तक कर सकते हैं, लेकिन 40 ग्राम से ज्यादा मात्रा इसकी नहीं करनी है, 40 ग्राम की मात्रा इसकी काफी है। तो इस तरीके से आपको इसका स्प्रे करना है। बात कर लेते हैं इसकी कीमत की कि आखिरकार इसकी कितनी कीमत देखने को मिल रही है। तो Corprima की जो कीमत है, जो 34 ग्राम का इसका पैक है, कहीं पर आपको 1000 का देखने को मिलेगा, कहीं पर 1050 का और कहीं पर 1100 रुपए का देखने को मिल जाएगा। हो सकता है कहीं पर 5000 रुपए का और भी अंतर देखने को मिल जाए। तो ये रहती है इसकी कीमत। अब बात करते हैं क्या इसके साथ में कोई फंगिसाइड मिला सकते हैं या फिर नहीं मिला सकते। तो बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के अगर आपको लग रहा है कि खेत के अंदर पोकोबोइन का असर आ रहा है या किसी फंगस का असर आ रहा है, फंगस का अटैक हो गया है, तो किसी भी फंगिसाइड को इसके साथ मिलाएंगे कोई भी रिएक्शन नहीं होगा। बेझिझक होकर के आप इसके साथ फंगिसाइड को मिला सकते हैं। बिल्कुल पूरी 100% जानकारी इकट्ठा करने के बाद, इसका ट्रायल करने के बाद ही मैं आपको वीडियो बना करके दे रहा हूं। ऐसा नहीं है कि हवा में फायर मारा जा रहा है, तो किसी भी फंगिसाइड को मिला सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि इसके अंदर मैं एनपीके उन्नीस उन्नीस उन्नीस, जीरो बावन चौंतीस या जीरो जीरो पचास, इन तीनों में से किसी एक को मिला लूं, तो इन्हें भी आप मिला सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। बिल्कुल आपको, आप इन्हें मिला करके इनका स्प्रे कर सकते हैं, कोई भी रिएक्शन देखने को नहीं मिलेगा। ये बात मैंने आपको बता दी, लेकिन यहां पर एक बात का ध्यान रखना है, कीटनाशक भी मिला लिया, फंगिसाइड भी मिला लिया, ग्रोथ प्रमोटर भी मिला लिया, एनपीके भी मिला लिया, ऐसा नहीं करना है। किन्हीं भी दो टेक्निकल को आपको आपस में मिला सकते हैं, या तो कीटनाशक के साथ फंगिसाइड मिला लीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी, या फिर इस Corprima Insecticide के साथ जो है आप एनपीके वाला कोई सा भी टेक्निकल मिला लीजिए, तब भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन सभी को मिक्स नहीं करना है, इस चीज का आपको ध्यान देना है, क्योंकि बिल्कुल सही जानकारी मैं आपको देना। अगर आप 2 से 3 टेक्निकल मिलाएंगे तो इनमें रिएक्शन हो जाएगा, ये जो घोल होगा हमारा फट जाएगा और इसके अच्छे रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेंगे। तो इस तरीके से किसान भाई पूरी जानकारी मैं आपको इसकी दे चुका हूं। इसके स्प्रे करने की बात कर लूं तो आप इसका स्प्रे 2 बार कर सकते हैं।
ऐसा नहीं कि फसल में चार बार पांच बार स्प्रे कर दिया, दो बार आप इसका स्प्रे कर सकते हैं, दो से तीसरी बार आप स्प्रे करेंगे तो अच्छे रिजल्ट फिर देखने को नहीं मिलेंगे। यदि आज आप इसका स्प्रे करते हैं तो लगभग लगभग चालीस से लेकर पचास दिन तक आपकी जो गन्ने की फसल है उस पर ना ही तो थ्रिप्स का अटैक होगा, ना ही टॉप बोरर का अटैक होगा और जो सुंडी होगी वो आराम के साथ मर जाएगी। इतने ही दिन का इसका समय है। बरसात के अंदर अगर मान लीजिए स्प्रे आपने कर दिया और स्प्रे करने के दो घंटे के बाद बरसात होती है तो आपको 80 परसेंट रिजल्ट इसके देखने को मिल जाते हैं। तो इस तरीके से एफएमसी की Corprima का उपयोग यदि आप अपनी गन्ने की फसल के ऊपर करते हैं तो बेस्ट रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएंगे। उम्मीद है मेरी ये जानकारी, मेरी ये वीडियो आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज्यादा से ज्यादा किसान भाइयों तक शेयर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मेरे सभी प्यारे किसान भाइयों को जय हिंद, जय भारत, जय किसान, वंदे मातरम।